आज की वीडियो में लेकर आई हूँ आपके बालों से जुड़ी हर समस्या को दूर करने के लिए किचन में मिलने वाली आसान चीज़ों का यूज करके आप कैसे अपने बालों को फास्ट, लंबा, मोटा, घना बना सकती हैं। आज की जो रेमेडी है हमारी आपके बालों के लिए इतनी इंपॉर्टेंट है कि आपके बालों से जुड़ी हर समस्या को हमेशा के लिए दूर करने वाली है। आपके बालों को सिल्की स्मूथ शाइनी करेगी, आपके बालों का गिरना को हमेशा के लिए बंद करेगी। आपको दो मुँहे बालों की समस्या हो, आपके बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, आपकी स्कैल्प शो कर रही है, आपके बाल पतले हल्के हो गए हैं, आपके बाल बिल्कुल भी लंबे नहीं हो रहे हैं, ये सारी समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। केवल आज की वीडियो में देखने के बाद आपकी एक रेमेडी को यूज करने से आपके बालों को अनेक सारे फ़ायदे मिलने वाले हैं। इसलिए बिना स्किप किए वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो आज मैं आपको एक सीरम बताऊंगी बनाना, जिसे यूज करना बहुत ही आसान है, लेकिन इसके फ़ायदे आपके बालों को जब मिलेंगे तो आप खुद हैरान हो जाओगे। तो आपको इसके लिए यहाँ पे लेना है फ्रेश धनिया का पत्ता, जिसे हम कोरिएंडर लीव्स बोलते हैं, जो कि आसानी से आपको मिल जाएंगी। आपको क्या करना है, अच्छे से इसे क्लीन कर देना है और इसी का हम यूज करेंगे अपने सीरम को बनाने के लिए। ये इतना पोटेंट है आपके बालों के लिए कि गंजे सर पे भी बाल उगाने में ये हेल्प करती है। आपका कैसा भी hairfall हो, किसी भी वजह से आपके बाल गिर रहे हो, हंड्रेड परसेंट आपके बालों का टूटना बंद हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसे ग्राइंड कर लेना है और आपको यहाँ पर फ्रेश ही यूज करनी है कोरिएंडर का पत्ता, जो कि हमारा धनिया का पत्ता है, आपको यहाँ पर फ्रेश लेनी है। फिर हमें यहाँ पर लेना है कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता हमारे बालों के लिए वरदान है। आप इसे खाली पेट चबा भी सकते हैं, जिससे कि आपके hairfall बिल्कुल रुक जाएंगी और आपके बाल डबल स्पीड से ग्रो होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमें दूसरी चीज़ जो लेनी है वो है कड़ी पत्ते। आपको दोनों चीज़ें यहाँ पे फ्रेश लेनी है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप क्या कर सकती हैं, यहाँ पे इसके जगह पे आप मेथी दाने ले लें, भिगो के आप यहाँ पे मेथी दाने का यूज कर सकते हैं या उसका पानी आप यहाँ पे यूज कर सकती हैं। लेकिन यहाँ पे जो हमने कोरिएंडर लीव्स लिया हुआ है, धनिया का पत्ता, ये आपको लेना ही है। अगर आप बालों को गिरना बंद करना चाहती हैं, अपने बालों को फास्ट लंबा करना चाहती हैं, अपने पतले हल्के बालों को मोटा करना चाहती हैं, तो आपको जैसे मैंने बताया आपको वैसे ही इस सीरम को बनाना है, जिससे कि अच्छे से इसके बेनिफिट आपके बालों को मिल पाए और आपके बाल भी बहुत ही फास्ट ग्रो होनी स्टार्ट हो जाए। और इसे आपको ग्राइंड करने के लिए यहाँ पे पानी का यूज करना है। आप यहाँ पे चावल का पानी भी यूज कर सकती हैं इसे बनाने के लिए। फिर आपको क्या करना है, इसे ग्राइंड कर लेना है और इसे आपको छान लेना है, जिसका हमें जूस निकालना है, जिससे कि हम जब भी इसे अपने बालों पे अप्लाई करें तो इसके पार्टिकल हमारे बालों पे ना रहें, जिससे कि हमारे बाल ना टूटे। इसलिए आपको यहाँ पर छान लेना है। फिर आपको यहाँ पर मिलाना है मेरा फेवरेट यहाँ पर आपको अरंडी का तेल यानी कैस्टर ऑयल, आपको यहाँ पर एक चम्मच के करीब यहाँ पर लेनी है। तो आपको अच्छे से मिला देनी है और इसे आपको एक स्प्रे बोतल में ट्रांसफ़र करके रख लेना है। आप इसे बना के वन वीक के लिए रख सकती हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा। सिंपली इसे आपको अपने बालों पे स्प्रे करना है। अगर आपके पास स्प्रे बोतल नहीं है तो आप कॉटन की हेल्प से भी इसे लगा सकती हैं। इसे आपको लगाकर ऐसे ही छोड़ देना अपने बालों पे, जिससे कि अच्छे से ये सूख जाए। लेकिन जिन्हें बाहर जाना है, जो कि जॉब करती हैं या वर्किंग वुमेन है, तो आप इसे लगा के दो घंटे के लिए अपने बालों पे लगे रहने दें। फिर अपने बालों को अच्छे से धो लें।
और जिन्हें बाहर नहीं जाना है तो आप इसे स्प्रे कर लें। आप इसे ऑयलिंग के हुए बालों पे भी स्प्रे कर सकती हैं, कोई भी परेशानी नहीं होगी। और इस सीरम को लगाने से आपके बाल लंबे, मोटे, घने, काले होंगे। तो आप भी इस सीरम को लगा के अपने बालों को फास्ट, लंबा, मोटा, घना, मुलायम बना सकती हैं। तो I hope के लिए वीडियो हेल्पफुल हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें और जो भी फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.